Hello guys and welcome again. आज हम बनाने वाले हैं kanha ka bed, क्योंकि मेरे घर पे छोटे से laddu gopal आ गए हैं तो इसलिए उनका बेड नहीं था। मैंने सोचा क्यों ना घर पर ही बना लूँ। तो मेरे पास ना एक ज्वेलरी बॉक्स रखा हुआ था जिसमें मेरी झुमकी आई थी। मैंने इसको ऊपर वाला जो गत्ता था इसका वो सब कट कर लिया अलग अलग पीस में, और जो ये नीचे वाला जो ऊपर वाला था ना उसको नीचे वाले में ऐसे करके एडजस्ट किया। अभी तो मैं सिर्फ दिखा रही हूँ, अब इस पर कपड़े से अच्छे से इसको कवर करेंगे। ये मेरे पास ना एक कुर्ती थी जो मैंने ऑनलाइन मंगाई थी, तो इसका नीचे का बचा हुआ कपड़ा था, तो मैंने इसको इस दोनों साइड से अच्छे से फेविकोल लगा के इस पर कवर किया। ये इस पर मैंने अच्छे से फेविकोल लगा दिया, और ये फेविकोल से ही चिपक जाता है कपड़ा तो, बट जो माला वगैरह होती है ना वो इस वाले फेविकोल से नहीं चिपकती हैं। फिर मैंने इसको अच्छे से कवर किया, नीचे थोड़ी सी जगह रह रही थी तो मैंने उसको भी अच्छे से ढक दिया, जिससे कि कुछ दिखे ना। आप चाहे तो ना भी ढकें, कोई ज़रूरी नहीं है, बट मुझे थोड़ा गंदा सा लग रहा था इसलिए मैंने ढक दिया। अब इसको अंदर की साइड भी फेविकोल लगा के और इसको अच्छे से अंदर की तरफ चिपका देंगे। अब इसका जो सिराना है उसको लगा देंगे फेविकोल लगा के। और इसमें ना आपके पास स्टेपलर हो तो आप स्टेपलर से पिन भी लगा सकते हैं, या फिर सुई धागे से भी आप इसको पिन अप अच्छे से कर सकते हैं। पीछे की साइड टाके लगा दे दो, उससे ही आगे की तरफ नहीं भागता, वरना ये ना आगे की तरफ भाग रहा था। अब ये देखो हमारा छोटा सा, क्योंकि मेरे laddu gopal छोटे से ही हैं इसलिए मैंने छोटा ही बेड बनाया। अगर आपके बड़े हैं तो आप मिठाई के डब्बे से भी सेम इसी तरह से बना सकते हैं। और ये कुछ मेरे पास मोती पड़े हुए थे जो यावी के बर्थडे के केक आया था ना, उसके ऊपर क्राउन लगा हुआ था, उससे मैंने निकाले थे। और इनको मैंने एक सुई धागे की हेल्प से एक माला की तरह बनाया, और इसमें मेरा काफ़ी टाइम वेस्ट हुआ और मैं बाद में बताती हूँ इसके साथ क्या हुआ। और ये मैंने अच्छे से पूरी माला बना ली और इसको ऐसे चारों तरफ लगा के देखा, जब ये हो गई कि हाँ इतने में हो जाएगा, तब मैंने इसको आगे की तरफ एक गांठ लगा दी और फेविकोल की हेल्प से ये चिपकाई। बट ये अच्छे से चिपक ही नहीं पा रही थी, बार बार नीचे की तरफ भाग रही थी। फिर मैंने इसमें कुछ टाके भी लगाए, बट ये फिर भी अच्छी सी नहीं लग रही थी। फिर मेरे मुझे मिली लेस एक, जो मेरे दुपट्टे पे लगी हुई थी, ये वाली थी वो लेस। मैंने अपने दुपट्टे से ये वाली लेस हटाई। फिर मैंने पहले इसको नीचे की साइड इसको कट किया इसी के साइज में, और नीचे की तरफ इसको फेविकोल की हेल्प से पेस्ट किया। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसको ऐसे दिखा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे इसको फेविकोल लगा के पेस्ट करूँगी। और वो माला अच्छे से चिपक नहीं पा रही थी ना, बार बार हट रही थी, इसलिए मैंने उसको हटा के ऊपर भी यही लेस लगा दी। और इसके बाद जो अंदर ये एम्प्टी है ना, इसके अंदर इसमें मैंने कॉटन फिल करी अच्छे से गद्दा सा बना के, और उसके ऊपर से सेम कपड़ा मेरा बचा हुआ था कुर्ती का, मैं उसको इसके ऊपर से अच्छे से लगा दूँगी। और ये हमारा बेड बनकर तैयार है। अब अगर आप भी अपने कान्हा के लिए बेड बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। और ये छोटा सा पिलो भी मैंने खुद से ही बनाया था और इस पे ही मेरे kanhaji सोते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब।